जो पेट के जो रोग होते हैं जैसे गैस, कब्ज, एसिडिटी, अत्यधिक गैस का बनना, i.b.s, संग्रहणी में जो हींग का यूज होता है वो ये हींग होती है दोस्तों। ये डली वाली हींग होती है। इसकी कीमत दोस्तों अठारह हजार रुपये किलो है। एक सौ अस्सी रुपये की ये दस ग्राम मिलती है। तो इसको शुद्ध करने का मैं आपको तरीका बताऊंगा। जैसे हम पाउडर बना के, चूर्ण बना के देते हैं डाइजेशन के, गैस के, अफारा, अपच के, i.b.s संग्रहणी के, तो उसमें इसका इस्तेमाल करते हैं। तो मैं बताऊंगा कि इसको शुद्ध कैसे किया जाता है, क्योंकि इसको शुद्ध करके इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों। तो इस वीडियो में मैं आपको बता दूंगा ताकि आप कभी भी खुद से बनाना चाहें तो आपको पता चले कि ये हींग लेकर ये पंसारी के यहाँ मिलती है, डली में होती है। तो ये हींग को लेकर कैसे शुद्ध करके आपको कैसे इस्तेमाल करना चाहिए, इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी इससे मिल जाएगी। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे शुद्ध किया जाता है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ले ली है, उसको आंच पर चढ़ा दिया है गैस पे, और एक चम्मच भर के आपको शुद्ध देसी घी लेना है। जी हाँ दोस्तों, एक चम्मच आपको भर के शुद्ध देसी घी लेना है और कढ़ाई को आंच में चढ़ा दे। जब वो गर्म होने लगे तो ये घी उसमें डाल देना है। ऐसे आपको शुद्ध घी ये डाल देना है, उसमें प्योर घी इसमें यूज किया जाता है। तो ये घी आपको डाल देना है, थोड़ी देर में गर्म हो जाएगा। बताऊंगा मैं आपको कैसे शुद्ध करना है हींग को। अब दोस्तों देख सकते हैं आप, घी हल्का गर्म होने लगा है। अब इसमें घी आपको हींग डाल देना है। ये हींग आपको डाल देना है इसी घी में, और इसकी इसको चम्मच की सहायता से ऐसे धीरे धीरे हिलाना है आपको। ऐसे ये देसी घी से ही शुद्ध की जाती है हींग, वही असर करती है दोस्तों। कुछ लोग होते हैं तो आजकल तो दोस्तों जितने भी आप चूर्ण खाते हैं, जैसे मार्केट में मिलते हैं बहुत सारे पाचक चूर्ण, लवण भास्कर, हिंगवष्टक चूर्ण, तो वो लोग घी में नहीं इसको शुद्ध करते, वो तेल से ही कर लेते हैं। तेल से, क्योंकि घी महंगा है। लेकिन जो हम यूज हम जो बना कर देते हैं उसमें हम शुद्ध देसी घी का इस्तेमाल करते हैं ताकि इसकी शक्ति और भी बढ़ जाए। और ये हींग अब किसी भी चूर्ण में हम गैस, एसिडिटी, कब्ज के चूर्ण में डाल देंगे या संग्रहणी के i.b.s के पाउडर में हम डाल देंगे तो उसकी ताकत दोगुना हो जाएगी दोस्तों, फिर बहुत शक्तिशाली बन जाता है। तभी जो मैं नुस्खे बनाकर देता हूं और जो लोग उसको यूज करते हैं तो दो से तीन दिन में ही वो मुझे कॉल करते हैं या मैसेज करते हैं कि सर बहुत ज्यादा फायदा हुआ, हमारी समस्या अब लगता है ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों इसी कारण, क्योंकि हम प्योर इस्तेमाल करते हैं और सही तरीके से ही इस्तेमाल करते हैं। अब ये बीस ग्राम हींग है दोस्तों, ये काफी होती है। अगर आप तीन सौ ग्राम चूर्ण तैयार करते हैं तो आपको पांच ग्राम बस इसको मिलाना है। तो अगर आप खुद से बनाना चाहें तो खुद से तैयार करके इसको ऐसे भून कर और थोड़ी देर के लिए इसको रख देना है। तो देखो अभी पक रही है तो इसका कलर जो है थोड़ा सा व्हाइट होने लगा, देख रहे हैं ये कलर चेंज कर रही है, कलर चेंज कर रही है, जो भुन गई है उसका कलर देखिए आप चेंज हो रहा है। तो ऐसे ही इसको शुद्ध किया जाता है, तभी ये अच्छा काम करती है। और इसकी जो गर्मी होती है, क्योंकि ये हींग गर्म होती है दोस्तों, तो इसकी गर्मी खत्म हो जाती है और ये अपना काम बेहतर ढंग से करती है। गैस नाम की चीज कोई पेट में रह ही नहीं जाती, दर्द, मरोड़, गैस, एसिडिटी, ये सब बिल्कुल जल सी जाती है पेट में। और डाइजेशन इतना स्ट्रांग हो जाता है, इतना मजबूत हो जाता है कि लोहा भी खा ले, लक्कड़ पत्थर भी खा ले, वो भी हजम हो जाएगा। तो यही तरीका होता है दोस्तों हींग को शुद्ध करने का। अब जैसे ये व्हाइट हो जाएगी, देखो इसने अपना पूरा कलर चेंज कर दिया, अब ये मतलब भुन चुकी है दोस्तों। अब बस इसको निकाल कर रख लेना, थोड़ी देर में बिल्कुल सूख जाएगी और इसको चूर्ण में मिक्स कर देना है पीस के, बस चूर्ण आपका तैयार हो जाता है। तो ये नुस्खा होता है दोस्तों, इसीलिए हमारी दवाएं बहुत अच्छा असर दिखाती हैं। इसीलिए आप लोगों के मैसेज और कमेंट आते हैं कि सर बहुत ज़्यादा फायदा हुआ, क्योंकि इतनी महंगी चीज़ें कोई इस्तेमाल नहीं करता। जो किचन वाली हींग होती है, जो आती है सस्ती सी डिबिया में, उसी को इस्तेमाल करते हैं। ये हींग बहुत ही महंगी होती है दोस्तों, इसको कोई भी इस्तेमाल नहीं करता। इसीलिए मेरे कुछ चूर्ण हैं, मेरे जो संग्रहणी की दवाएं हैं, थोड़ी सी लगती हैं कि महंगी है, लेकिन हम प्योर यूज करते हैं, तभी काम करती हैं दोस्तों। दोस्तों देख सकते हैं कढ़ाई से मैंने हींग निकाल ली है, ये भुन चुकी है। अब थोड़ी देर के लिए इसे रख देना है, ये आसानी से पाउडर बन जाएगी, आसानी से मिक्स हो जाएगी, थोड़ी देर में सूख जाएगी बिल्कुल। इसमें जो घी की नमी है थोड़ी देर में सूख जाएगी, बस इसी को इस्तेमाल करते हैं। तभी जो पाउडर हम तैयार करते हैं गैस के, अफारा के, अपच के, डाइजेशन के, i.b.s के, संग्रहणी के, तभी वो बहुत ज्यादा इफेक्टिव होते हैं। इसीलिए बहुत ज्यादा इफेक्टिव होते हैं क्योंकि हम शुद्ध हींग का प्रयोग करते हैं। तो आप देख सकते हैं कितना इसका कलर बिल्कुल, इसकी रंगत ही चेंज हो गई है, बदल गई है। तो अब ये हींग शुद्ध हो चुकी है, अब इसको इस्तेमाल कर सकते हैं।